Namskar dosto, मैं समीर आप सभी का अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। राशन कार्ड का प्रपत्र ख, आपका जो प्रपत्र ख है उसको भी आप ऑनलाइन कर सकते हैं। अब प्रपत्र ख क्या होता है उसके बारे में हम आपको पहले बता देते हैं। राशन कार्ड में किसी भी प्रकार का जो सुधार हो वो आप सुधार कर सकते हैं ऑनलाइन। नाम इसमें जोड़ सकते हैं, किसी भी व्यक्ति का जोड़ सकते हैं या नाम जो है हटा भी सकते हैं। आप अप्लाई करके घर बैठे आपको ब्लॉक जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जितनी भी प्रोसेस है बिल्कुल आसान है, आपको मैं समझा दूंगा तो आप खुद से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, हेल्प के लिए हम तैयार हैं। लेकिन प्रपत्र ख आपको फिल कैसे करना है ये जानकारी आपको लेना जरूरी है। जैसा कि बिहार सरकार के द्वारा जो जारी किया गया है लेटर, उसमें हम आपको बताएंगे और हम आपको करके दिखाएंगे कि कहाँ से कैसे आप कर सकते हैं। तो आइए हम जानते हैं। उससे पहले आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इसी तरह के अपडेट पाने के लिए। सबसे पहले आपको आ जाना है APDS की वेबसाइट पे, जहां से राशन कार्ड अप्लाई किया जाता है। उसके बाद आपको जो, अ, स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करके यहाँ पे अप्लाई फॉर ऑनलाइन आरसी का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे। आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जहाँ से अप्लाई करते हैं। उससे पहले यहाँ पे कुछ दिया गया है लॉगिन के संबंधित बातें, इसको आप देख सकते हैं। मैं इसको डेस्कटॉप साइड कर लेता हूँ। डेस्कटॉप साइड करने के बाद अब आपको मिलेगा देखने के लिए लॉगिन का। सबसे पहले आप लॉगिन पे क्लिक करके जहाँ से अप्लाई करते थे वहीं से भी इसका करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन जो यहाँ पे दिया गया है प्रपत्र ख, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। प्रपत्र ख को आप कैसे यूज करेंगे, इसके लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद इसका कुछ इस तरह से आपको पूरा पीडीएफ जो है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में दिया गया है। सबसे पहले इस तरह से आपको मिलेगा डैशबोर्ड, जहां पे आपको मिल जाएगा यूजर मैनुअल और इसमें दिया है कि एग्जिस्टिंग जो राशन कार्ड है उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करना है। सबसे पहले आपको इस पे लॉगिन करना है। लॉगिन नहीं है तो यहाँ पे आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए जो है लिंक है, इस लिंक पे आपको आ जाना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा देखने के लिए साइन अप का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप साइन अप करेंगे। अगर आप मेरी पहचान आईडी नहीं बनाए हैं तो आप सबसे पहले पहचान आईडी बना लेंगे और बनाने के बाद मैं एक स्टेप स्किप करता हूँ, जब मैं आपको अप्लाई करूँगा उस समय आपको बताऊँगा। यहाँ पे पूरा जानकारी दिया गया है, आप अपना जो अपना मेरी पहचान आईडी बना लीजिएगा। बनाने के बाद अब आपको पूरी तरह से जब तैयार हो जाएगा तो आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद अब आपको कुछ इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको मिल जाएगा आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करने का। यहाँ से देख सकते हैं बिहार स्टेट सर्विसेज, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बिहार का जो भी सर्विसेज होगा सभी सर्विसेज जो है डिस्प्ले हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको मिलेगा एक ration Bihar ration card online production का, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपको इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी भरना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। आपका क्लियर हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप जब लॉगिन करेंगे मेरे आईडी से, तो उसके बाद आपको डायरेक्ट ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अब आपको मिलेगा सबसे पहले वेलकम का, और यहाँ पे आपको होम पे क्लिक करना है। होम से आपको अप्लाई में जाना है और अप्लाई पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको जो है अप्लाई पर क्लिक कीजिएगा तो अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको तीन तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको तीन तरह के जो ऑप्शन है, सबसे पहले आप नया राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपका राशन कार्ड बना है किस स्टेटस पे चेक कर सकते हैं, और नया जो ऑप्शन ऐड किया गया है अप्लाई फॉर करेक्शन यानी सुधार के लिए, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने आपसे आपको अपना नया राशन कार्ड जो आपको बना हुआ है, पहले से ही बना है, वह राशन कार्ड यहाँ पे आपको डाल देना है नंबर और सर्च पे क्लिक करेंगे। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, उसके बाद आपको जो है आपका राशन कार्ड का पूरा विवरण शो करा दिया जाएगा। यानी आपका जितने भी राशन कार्ड में मेंबर हैं सभी मेंबरों का नाम जो है वो आपको मिल जाएगा देखने के लिए। जैसा कि यहाँ पे डमी जो है इसमें दिया गया है कि कितने मेंबर हैं। अब यहाँ पे ध्यान से आप समझिएगा, यहीं से यहाँ तक तो आप कुछ किए नहीं हैं, आप सिर्फ लॉगिन किए हैं और सर्च किए हैं। सर्च करने के बाद आपको तीन तरह के यहाँ पे आपको शो किया जा रहा होगा। मैं भी यहाँ पे इसको तीन कलर में आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि जो है यह जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए। यहाँ पे देख सकते हैं आपको लाल रंग जो है यह बताता है आपको कि इसमें आपको सदस्य का आप हटाना चाहते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे हरा रंग है इसमें आप ऐड करना चाहते हैं, और जो इसमें ओ, जो यहाँ पे येलो कलर है इसमें आप जो है राशन कार्ड के जो भी मौजूदा व्यक्ति हैं उस सदस्यों का जोड़ने का संकेत करते हैं और हटाने का संकेत करते हैं और अपडेट करने का संकेत, यानी इसमें करेक्शन, अपडेट और डिलीट तीनों ऑप्शन अवेलेबल है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले इस तरह से डैशबोर्ड देगा, नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। यहाँ पे अगर आप जिस भी व्यक्ति का नाम अपडेट करना चाहते हैं यानी कि कोई सुधार करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले जो आप फर्स्ट जो मेंबर हो गए राशन कार्ड धारी, उनका यहाँ पे आपको डिटेल्स दिखाई देगा। डिटेल्स दिखाई देगा तो कुछ इस तरह से देगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, एक ही पेज में जो बार बार पेज दिया है तो यहाँ पे आपको जो भी व्यक्ति होंगे उनका नाम आपको शो होगा। सबसे पहले यहाँ से आप अपने किसी व्यक्ति का नाम हटा सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे डिलीट वाला ऑप्शन पे है, रेड कलर है, इस पर आप क्लिक करेंगे, इस व्यक्ति का जो डिलीट होगा वो प्रोसेस में चला जाएगा। किसी का एडिट करना चाहते हैं तो उसको भी यहाँ पे आप एडिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके नाम, फादर्स नेम, जो भी जानकारी, आधार नंबर, वो आप अपडेट कर पाएंगे। डिलीट अपडेट कर देंगे। उसके बाद आरसी में सदस्य जोड़ने की बात आती है तो यहाँ पे दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे add member का, यहाँ पे आप क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। बार बार से हम समझाते हैं तीनों तरीका, तीनों में आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आप सदस्य के अगर राशन कार्ड सूची में जो नाम जोड़ना चाहते हैं तो उसका भी आप नाम जोड़ेंगे। उसके पहले आपको नाम हटाने के बारे में हम आपको बता देते हैं। नाम हटाने के लिए आप डिलीट पे क्लिक करेंगे, डिलीट वाला ऑप्शन पे आपके सामने इस तरह से ऑप्शन आएगा डिलीट और अंडो का। अगर आप गल-, गलती से किए हैं तो उसको अंडो कर देंगे और नहीं किए हैं तो आप उसको छोड़ देंगे, अंडो नहीं करेंगे। ये आपका जो है डिलीट वाला ऑप्शन में आपको ऐसे रहेगा। उसके बाद नाम को अगर इसमें अगर आप चाहते हैं किसी व्यक्ति का सुधार करने के लिए तो उस एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा, जो भी आप उसमें चेंजेस करना चाहते हैं वो इस तरह से आपको फिल कर देना होगा। जो सुधार करना चाहते हैं उस सुधार कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे अपडेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अपडेट आपका प्रोसेस में चला जाएगा। उसी तरह जो है यहाँ पे आप किसी मेंबर को जो है ऐड करना चाहते हैं तो आपको जो है ऐड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद जो है जो भी मेंबर का नाम ऐड करना चाहते हैं सभी डिटेल्स फिल करके और add member पे क्लिक करेंगे, आपका नाम ऐड हो जाएगा। तीनों का स्टेटस जब चेक करेंगे, बारी बारी से आप एक बार तो नहीं करेंगे लेकिन बारी बारी से करेंगे तो आपका जो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे मैं ऐड डिलीट किया हूँ तो यहाँ पे डिलीट वाला एडिट किए हैं तो एडिट वाला यानी और ऐड किए हैं तो ऐड वाला, तीनों तरह के ऑप्शन जो है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे देखने के लिए। इसमें बताया गया है कि जो लाल रंग वाला जो है इसमें किसी व्यक्ति का नाम हटाने का रिक्वेस्ट किया गया है और जो अपडेट वाला ये हरा वाला है इसमें व्यक्ति का जो है वो नाम को जो अपडेट किया गया है और जो ब्लू सॉरी फ्रेंड्स येलो वाला जो है इसमें किसी व्यक्ति का नाम जोड़ने के लिए दिया गया है। तो इस तरह जो है आप खुद से जोड़ सकते हैं बिल्कुल आसान प्रोसेस में। तो यह वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसका कंप्लीट वीडियो चाहते हैं तो जरूर आप कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मैं इस पर प्रॉपरली वीडियो बनाऊंगा और डालूंगा कि आप कैसे इसको एडिट या एडिट, डिलीट या करेक्शन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट और नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।